हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं director of education G N C T of Delhi की वर्कशीट नंबर वन, जो कि क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए। सब्जेक्ट आपका साइंस है। डेट है five July two thousand twenty one. आप अपना नेम और अपनी क्लास टीचर का नेम लिख लेंगे। तो ये जो वर्कशीट है आपकी वो स्पेसिफिक वर्कशीट है, आपकी कोई चैप्टर से वर्कशीट नहीं है। ये जो आपने लास्ट ईयर क्लासेस में पढ़ा है, आपकी लास्ट ईयर से थोड़ी बेस्ड वर्कशीट है, आपको उसी से रिलेटेड है, आपको पढ़ने में भी मज़ा आएगा। और जुलाई तक आपको ऐसी ही वर्कशीट्स दी जाएंगी, अगस्त से आपकी चैप्टर वाइज वर्कशीट्स आएंगी। वर्कशीट स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें अगली वीडियोस के। तो आज का हमारा टॉपिक है प्लांट फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस के बारे में तो आपने पढ़ा ही होगा। A plant consist of different part. एक प्लांट डिफरेंट पार्ट कंसिस्ट करता है। The part of plant above ground is called the shoot system. जो ग्राउंड के ऊपर होता है पार्ट प्लांट का, उसे हम शूट सिस्टम कहते हैं, जिसमें स्टेम होती है, ब्रांच होती है, लीव्स होती है, फ्लावर होता है, बड होता है। The part of plant below ground is called root system. और जो ग्राउंड के नीचे है उसे हम रूट सिस्टम कहते हैं। This include root and root hairs, और वो रूट और रूट हेयर्स इंक्लूड करता है। Leaves are generally green in colour due to the presence of chlorophyll. आपने देखा होगा जो पत्तियाँ वो ज़्यादातर हरी होती हैं, बहुत कम होती है जो लाल होती है या पीली होती है, पर ज़्यादातर जो होती है वो हरी होती है। क्यों होती है? क्योंकि उसमें क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। Plant can synthesize their own food by photosynthesis, thus called autotrophs. अब जो प्लांट्स होते हैं वो अपना फूड खुद बना सकते हैं। कौन सी प्रोसेस से? फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से, इसलिए हम उन्हें ऑटोट्रॉप्स कहते हैं। प्लांट्स को हम ऑटोट्रॉप्स कहते हैं। और एनिमल जो होते हैं वो डिपेंड होते हैं प्लांट पे, वो प्लांट पे डिपेंड होते हैं फूड के लिए, न्यूट्रिएंट्स के लिए, इसलिए हम एनिमल्स को हेटरोट्रॉप्स कहते हैं। यहाँ पे आपकी एक डिफाइन में रहेगी, ऑटोट्रॉप्स खुद बनाते हैं खाना और हेटरोट्रॉप्स डिपेंड होते हैं दूसरों पे। अब यहाँ पे आपको फोटोसिंथेसिस प्रोसेस समझा रखी है अच्छे से। फोटोसिंथेसिस क्या होता है? During photosynthesis chlorophyll containing cells of leaves in the presence of sunlight use carbon dioxide from air and water from the soil to synthesize carbohydrate यानी glucose and release oxygen in the air. It can represented as carbon dioxide plus water, sunlight upon में क्लोरोफिल, तो क्या बनता है? Carbohydrate plus oxygen. तो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस बता रखी है यहाँ पे। फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होती है, उसमें जो लीव्स होती हैं जो क्लोरोफिल कंटेन करती हैं, क्लोरोफिल होता है जिनमें, वो लाइट की प्रेजेंस में जब सनलाइट पड़ती है वो कार्बन डाइऑक्साइड लेती हैं एयर से। यहाँ से आप देख सकते हैं एयर से वो कार्बन डाइऑक्साइड लेती हैं एंड वाटर लेती हैं वो रूट्स के रूट से, सॉइल से।
वो क्या बनाती है, जिससे कार्बोहाइड्रेट बनाती है, ग्लूकोज बनाती है और ऑक्सीजन गैस रिलीज करती है। इसको ऐसे भी रिप्रेजेंट किया गया है। अगर आप ये पूरा ये प्रोसेस है बहुत अच्छे से है, इसे अच्छे से याद कर लीजिए आप। अब यहाँ पे बता रखा है स्टोमेटा के बारे में। Stomata are the tiny pores present on the leaves that helps in, जो स्टोमेटा होता है वो टाइनी पोर्स होते हैं जो लीव्स में प्रेजेंट होते हैं। वो ये आपको स्टोमेटा ओपनिंग की दे रखी है इमेज। ये गैसेस को एक्सचेंज करने में हेल्प करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड आ रही है, ऑक्सीजन निकल रही है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस प्रोसेस रेगुलर होती रहती है, रुकती नहीं है। सनलाइट के प्रेजेंस में वाटर मिलता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस मिलती है और ऑक्सीजन गैस रिलीज होती है, कार्बोहाइड्रेट बनता है। तो जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस है वो रेगुलर होती रहती है, तो गैसेस एक्सचेंज होती रहती है। Transpiration of water from the leaves, और जो जो स्टोमेटा है वो वाटर ट्रांसपिरेशन में भी हेल्प करता है। तो ये आप स्टोमेटा का दे सकते हैं डायग्राम। यहाँ पे आपको स्टोमा ओपनिंग दे रखी है। तो यहाँ पे आपको बता रखा है फंगी के बारे में। Fungi are the organism which take nutrients from dead and decaying matter, thus are called saprotrophs. अब जो फंजाई होते हैं वो ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो अपना खाना तो लेते हैं पर डेड एंड डिकेइंग मैटर से लेते हैं। जो सड़ा हुआ होता है, ख़राब हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, उस मैटर से अपना न्यूट्रिएंट्स लेते हैं वो, इसलिए हम उन्हें सैप्रोट्रॉप्स कहते हैं। एग्जाम्पल आपका मशरूम हो जाएगा और ब्रेड हो जाएगी। तो ये आपकी आज की छोटी सी आसान सी वर्कशीट थी, जिसके आपको छोटे से इजी से क्वेश्चन भी दे रखे हैं। चार इजी से क्वेश्चन है, check yourself. Question number first है, why plant leaves are green in colour. Plant leaves green colour में क्यों होती हैं? तो आप इसका लिखेंगे leaves are generally green in colour due to the presence of chlorophyll, क्योंकि लीव्स में क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है इसलिए वो ग्रीन होती है कलर में, और जो उनमें नहीं होता उनमें क्लोरोफिल नहीं होता है और वो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस नहीं कर सकते। सेकेंड है what are autotrophs, heterotrophs, saprotrophs. अब ये ऑटोट्रॉप, हेटेरोट्रॉप्स, सैप्रोट्रॉप्स क्या होता है, इनके एग्जाम्पल भी दीजिए। तो ऑटोट्रॉप्स तो हम इसके डेफिनेशन के साथ देखते हैं। Autotrophs, plant can synthesize their own food by photosynthesis, thus called autotrophs. Plants जो अपना फूड खुद बना सकते हैं फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से, इसलिए इन्हें हम ऑटोट्रॉप्स कहते हैं। एग्जाम्पल एल्गी हो जाएगा। हेटेरोट्रॉप्स है animal depend on plant for their food, thus called heterotrophs. Animal जो डिपेंड रहते हैं दूसरे प्लांट्स पर अपने फूड के लिए, न्यूट्रिएंट्स के लिए, वो हेटेरोट्रॉप्स कहलाते हैं। जैसे एग्जाम्पल हो जाएगा ह्यूमन, डॉग, ह्यूमन बीइंग भी, हम भी तो प्लांट्स पे डिपेंड रहते हैं, हम भी तो अपना फूड क्रॉप्स वगैरह से ही लेते हैं। सैप्रोट्रॉप्स हो जाएगा the organism which take the nutrients from dead and decaying matter are known as saprotrophs. ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपना जो न्यूट्रिएंट्स है वो डेड एंड डिकेइंग मैटर से ले, वो सैप्रोट्रॉप्स हो जाएगा। एग्जाम्पल फंगी है, वो fungi dead and decaying matter से लेता है, और किससे लेता है? ब्रेड से लेता है, मशरूम से लेता है, जो डेड एंड डिकेइंग हो जाती है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड था। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, why animal can not perform photosynthesis. Animal photosynthesis क्यों नहीं परफॉर्म कर सकते? क्योंकि वो क्लोरोफिल ही कंटेन नहीं करते, और क्लोरोफिल अगर वो कंटेन करते तो वो ग्रीन होते बॉडी में। Animal can not can perform photosynthesis because they can not contain chlorophyll. They are depend on other plants for nutrients, thus they are called heterotrophs. और ये ऑटोट्रॉप्स भी नहीं होते, ये अपना खाना स्वयं नहीं बना सकते, ये हेटेरोट्रॉप्स है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, what is photosynthesis. अब फोटोसिंथेसिस क्या है, एक्सप्लेन विद the diagram. मैंने आपको अच्छे से अभी बताया, तो आप यहाँ से इसका आंसर कर लेंगे। आंसर में आप लिख देंगे फोटोसिंथेसिस और ये पूरी प्रोसेस यहाँ से यहाँ तक लिख लेंगे, और ये आप ये भी लिख लेंगे और ये डायग्राम बना लेंगे आप। तो ये आपका पूरा क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर हो जाएगा। और मैंने आपको फोटोसिंथेसिस पूरी प्रोसेस समझा दी है। I hope आपको अच्छे से समझ आई होगी। ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और अपने सभी दोस्तों से शेयर करिए। अगर आपने देखा है तो अपनी क्लास में भी शेयर करिए और उन्हें भी देखने को कहिए। ऑफकोर्स आपके एक शेयर से हमें बहुत अच्छा लगता है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको ऐसी अमेजिंग और मज़ेदार वीडियो, वर्कशीट्स की वीडियो मिलती रहेंगी हमारे चैनल पे। और हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में। Thanks for watching video, bye bye guys.